नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे यदि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा आधी अधूरी सूचना दी जाती है या सूचना नहीं दी जाती है या गलत सूचना दी जाती है तो आप सूचना अधिकार अधिनियम की धारा 19 की उपधारा 3 के तहत किस प्रकार द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हर तरह के नोटिफिकेशन आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे। तथा इसे एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे जिससे कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके और वो भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का प्रयोग कर उचित समय पर सूचना ले सके और इससे संबंधित जानकारी भी ग्रहण कर सके। चलिए, द्वितीय अपील राज्य सूचना आयोग में कैसे दायर करेंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मैं बिहार राज्य से संबंधित हूँ, इसलिए मैंने बिहार राज्य सूचना आयोग में अंचलाधिकारी के खिलाफ एक द्वितीय अपील दायर किया है। देखें, आप लोग लिखेंगे सादे कागज़ पर इस तरह। आप लोग द्वितीय अपील का प्रपत्र धारा 19 की उपधारा 3 के तहत की जाती है। लिख देंगे सेवा में बिहार राज्य सूचना आयोग या अपने अपने राज्य सूचना आयोग का पूरा पता लिखेंगे। विषय में द्वितीय अपील धारा 19(3 के तहत दायर करने के संबंध में लिख देंगे। आवेदक अपना पूरा नाम, पूरा पता लिखेंगे, पिन कोड सहित लिखेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल भी दे सकते हैं। लोक सूचना पदाधिकारी का नाम लिखेंगे जिसके खिलाफ आपने द्वितीय अपील दायर किया है, उसका पूरा नाम, पिन कोड कार्यालय सहित पिन कोड का पता भी दे देंगे। मांगी गई सूचना का विवरण, जो भी सूचना आप लोगों ने प्रपत्र क द्वारा पीआईओ से लोक सूचना पदाधिकारी, जन सूचना पदाधिकारी से मांगा था, उसी का यहाँ वर्णन करेंगे। तो मैंने दाखिल खारिज से संबंधित कुछ सूचनाएं की मांग की थी, जिस पर 4 बिंदुओं पर मैंने कुल सूचना मांगी थी। आप लोग भी इस प्रकार सूचना मांग सकते हैं कि दाखिल खारिज बात संख्या इतना पर अब तक की गई कार्रवाई की दैनिक प्रगति रिपोर्ट दी जाए या संपूर्ण अभिलेख की प्रमाणित प्रति दी जाए या किन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए विलंब के लिए, उसका बारे में जो भी सूचना आप चाहते हैं प्रपत्र क में जो भी लिखे होंगे उसी को यहाँ लिखेंगे। प्राप्त सूचना पत्रांक इतना दिनांक से आधी अधूरी सूचना उपलब्ध कराई गई है। मुझे सौ समय पूरी सूचना उपलब्ध नहीं करवाई है, इसलिए मैंने द्वितीय अपील दायर किया था। द्वितीय अपील दायर करते समय प्रथम अपील के भी तथ्यों का वर्णन करेंगे। मैंने सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत दिनांक इतना को उपरोक्त सूचना मांगने के लिए आवेदन दिया था, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी ने आधी अधूरी सूचना उपलब्ध कराई। मैंने इस संबंध में प्रथम अपील दिनांक इतना को दायर किया। प्रथम अपीली पदाधिकारी का आदेश, कोई आदेश प्राप्त नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं किया गया। प्रार्थना में लिख सकते हैं आप, जो भी आयोग से प्रार्थना करेंगे। लोक सूचना पदाधिकारी को मेरे आवेदन में मांगी गई वांछित सूचनाएं तुरंत प्रदान करने का आदेश दें। साथ ही आयोग से यह भी निवेदन है कि लोक सूचना अधिकारी को आर्थिक दंड लगाते हुए अनुशासनिक कार्रवाई के लिए सिफारिश भी करें। इस प्रकार दो धाराओं में मुख्यतः कार्रवाई की जाती है। एक बीस एक के तहत आर्थिक दंड लगाया जाता है और बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई के लिए विभाग को सिफारिश किया जाता है। आयोग से निवेदन, मैं इस मामले में सुनवाई में स्वयं या अपने प्रतिनिधि के माध्यम से उपस्थित रहना चाहता हूं, अतः मुझे सभी सुनवाई की अग्रिम सूचना अवश्य प्रदान करें। साथ ही मैं यह भी निवेदन करता हूँ, चाहता हूँ कि इस मामले पर फैसला सुनवाई के बाद ही करें। सत्यापन, मैं सत्यापित करता हूँ कि इस अपील में प्रदान की गई सूचनाएं मेरी जानकारी में सही है। शुल्क के रूप में दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर दे सकते हैं या नॉन जुडिशियली स्टाम्प भी दे सकते हैं या बैंक ड्राफ्ट भी दे सकते हैं, जो भी आप लोगों को उपलब्ध हो वो दें। अगर आप गरीबी रेखा बीपीएल परिवार से हैं तो अपना राशन कार्ड देकर निःशुल्क द्वितीय अपील भी दायर कर सकते हैं। अपना हस्ताक्षर, नाम, पता लिखेंगे। जितने भी डॉक्यूमेंट्स देंगे, प्रपत्र का प्रथम अपील हेतु जो आवेदन दिया था उसकी छाया प्रति लगाएंगे। सभी स्व अभिप्रमाणित होनी चाहिए। डाक का शुल्क का सब डॉक्यूमेंट्स छाया प्रति को स्व अभिप्रमाणित कर देंगे, सब में हस्ताक्षर करेंगे। उसके बाद जो है इसके साथ अटैच कर आप सूचना आयोग में आसानी से द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं। जय हिंद।